इस वक्त हमारे साथ सपा के कद्दावर नेता राम गोविंद चौधरी जी हैं, बलिया से आते हैं, आठ बार विधायक रहे हैं, नेता प्रतिपक्ष भी रहे हैं। तो इस बार भी तेईस तारीख से यहाँ पर विधानसभा सत्र चलने जा रहा है। अ, सर बताइए कि इस बार विधानसभा सत्र चलने जा रहा है, आज हालांकि सपा विधायक दल की बैठक भी बुलाई गई है, क्या कुछ रणनीति होगी इस समय इस विधानसभा में?
देखिए, महंगाई चरम सीमा पर है, आसमान छू रही है। बेरोजगारी 45 वर्ष के अंदर कभी इतनी रही नहीं। सभी सरकारी उपक्रम, सार्वजनिक उपक्रम एक एक करके बेचे जा रहे हैं। वो भी बेचे जा रहे हैं जो लाभ में है। जैसे पवन हंस की जो कंपनी जो हेलीकॉप्टर वाली थी, तीन हजार करोड़ साल में वो लाभ देती थी, उसको भी बेच दिया गया दो सौ दस करोड़ में केवल। तो गरीब बिल्कुल तड़फड़ा रहा है। महंगाई इतनी बड़ी है कि लोगों को सामान खरीदने में रोना आता है। बहुत लोग अब सब्जी न खरीद करके चटनी से रोटी खा रहे हैं। ये स्थिति है। गरीबों का राशन कार्ड जमा करवाया जा रहा है, उनको राशन मिलेगा जिनके पास कुछ है ही नहीं है।
सर, आपने बात बेरोजगारी की की है, यहाँ पर योगी सरकार जो है वो सेरेमनी की तैयारी कर रही है, तो उसको लेकर ये दावा किया जा रहा है कि करीब ढाई लाख लोगों को इस पर रोजगार मिलेगा, क्या कहेंगे आप?
ये तो पिछली सरकार में भी कहते थे यही, ये तो कहते थे कि मैंने चार लाख लोगों को नौकरी दे दिया। मैंने पूछा कि कहाँ दिया है बताइए, चुप हो गए। भारतीय जनता पार्टी को ये बात समझ में आ गई है कि जितना हम झूठ बोलेंगे, जितना हम लोगों को दिमाग को डाइवर्ट करेंगे, लोग हमारी बात को सुनेंगे। इसीलिए हमेशा कभी राम मंदिर, कभी वहाँ बनारस के मस्जिद, उसके बाद मथुरा की मस्जिद, उसके बाद कुतुब मीनार, ताजमहल तक बात आ गई। क्या लोग इतिहास को ही मिटा देंगे? हमारे पूर्वज उस समय भी तो थे। एक महारानी ने कही कि वो जहाँ बना है ताजमहल हमारी जमीन, तो उस समय आप कहाँ थे, क्यों बनने दिया? तो इसके पास कोई लोगों की आर्थिक स्थिति को ऊपर बढ़ाने, बेरोजगारी की दर को कम करने, बेरोजगारों को काम देने, नौकरी देने का कोई एजेंडा नहीं है। इनका एजेंडा है कैसे हम सरकार बना लें।
किसी के भले की बात नहीं है, केवल अपने भले की बात है कि हमारी सरकार बन जाए। और इसी पर भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है। समाजवादी पार्टी हर मुद्दे को, महंगाई, बेरोजगारी, किसानों की दुर्दशा, हर बात को उठाएगी विधानसभा में, जो भी जनहित के मामले होंगे, और उसका जवाब सरकार के पास नहीं होगा।
अच्छा, जिस तरीके से लगातार चल रहा है कि जो आजम खान हैं वो सपा से नाराज चल रहे हैं, हालांकि यहाँ पर शिवपाल यादव वहाँ गए थे सीतापुर जेल, उन्होंने रिसीव किया है, वो वो करके यहाँ पर लाए हैं, लेकिन क्या लगता है आपको कि इस बार क्या विधानसभा सत्र में आजम खान Akhilesh के सहयोगी होंगे?
उनके परिवार के तो वही है, इसलिए तो गए थे। परिवार का किसी को जाना चाहिए, वो गए। और आजम खान साहब समाजवादी पार्टी के संस्थापक सदस्य हैं, हमारे पार्टी के वरिष्ठतम नेता हैं, पार्टी में उनका सबसे अधिक सम्मान है। तो आजम खान सपा में है, उन्होंने तो नहीं कहा कि हम सपा में नहीं है। वो तो भाजपा की चाल है, भाजपा कांग्रेस दोनों मिल करके ये गोटियां खेल रही हैं।
अच्छा, ज्ञानवापी को लेकर जिस तरीके से वहाँ पर राजनीति हो रही है, हालांकि Akhilesh यादव का भी उस पर बयान आया था, लेकिन जो दूसरा पक्ष है वो ये कह रहा है कि शिवलिंग है, और दूसरा एक पक्ष जो प्रथम पक्ष है वो कह रहा है कि शिवलिंग नहीं है, फुहारा है। क्या कहेंगे आप?
हम तो वहां गए भी नहीं, न देखे हैं, लेकिन ये झगड़ा ही क्यों उत्पन्न किया जाए, इस पर क्यों नहीं सरकार काम करती है, भारतीय जनता पार्टी काम करती है कि गरीबी रेखा से लोग ऊपर उठे, महंगाई कम हो, बेरोजगारी दूर हो, लोगों को सस्ती दवा मिले, बिना पैसे के दवा मिले, इस पर क्यों नहीं भाजपा काम करती है? इसलिए कि उसके पास ये एजेंडा है ही नहीं है, केवल हिंदू मुसलमान मस्जिद और मंदिर, और चूंकि बहुमत है हिंदुओं का, और जो लोग अधिक आस्थावान होते हैं वो इनके जाल में फंस जाते हैं, तो इसीलिए मामले उठाते हैं और मामले दब जाए, कोई बेरोजगारी की बात ना करे, महंगाई की बात ना करे, भ्रष्टाचार की बात ना करे। भ्रष्टाचार में सरकार बिल्कुल ओतप्रोत हो गई अभी। तो इन सब मुद्दों को ठीक से हमारे पार्टी के नेता विरोधी दल माननीय Akhilesh यादव जी और जितने मेरे सदस्य हैं पार्टी के, सब प्रमुखता से उठाएंगे और मेरा विश्वास है कि उसका जवाब सरकार के पास कुछ नहीं होगा।
आपने बात स्वास्थ्य की की है, लगातार ब्रजेश पाठक जो डिप्टी सीएम हैं वो लगातार छापेमारी कर रहे हैं, अस्पतालों में जा रहे हैं। अभी जल्द ही उनका करीब चौदह करोड़ रुपए की दवा जो एक्सपायरी थी वो पकड़ी गई है, लेकिन क्या लगता है आपको कि अब तक कोई कार्रवाई हुई?
कोई कार्रवाई नहीं हुई। पाठक जी छात्र नेता हैं, अपन छात्र नेता जो होता है वो एक्टिव रहता है छात्र जीवन से, तो जो मामला बिगड़ गया है उनको कुछ देना तो है नहीं ना, देना तो सरकार को है, देना मुख्यमंत्री को है। कोरोना काल में लाखों लोग, सैतालीस लाख लोग मर गए, डब्ल्यू एच ओ ने कहा है, दवा के अभाव में, बेड के अभाव में, अस्पताल के अभाव में। एक एक सुई एक एक डेढ़ डेढ़ लाख में लोगों ने खरीदा, जो बीस दस हजार पांच हजार की थी। तो हॉस्पिटल की दशा बिल्कुल दयनीय, सांप काटने तक की दवा हॉस्पिटलों में नहीं है, कुत्ता काटने की भी दवा हॉस्पिटलों में नहीं है। दौड़ा करने से क्या हो जाएगा? अरे आप बैठ करके उसका इंतजाम करो ना, हम दौड़ के चेक कर दें, इससे क्या होगा? तुम इंतजाम करो कि हम ये दवा केवल पैरासीटामॉल है हॉस्पिटलों में जाके आप लोग पत्रकार चेक कर लीजिए। सारी सुविधाएं जो पत्रकार की थी, जो भूतपूर्व विधायक की थी, वर्तमान विधायक की थी, सब खत्म कर दिया। तो इस सरकार के मन में जनता की हित की बात नहीं है। हम कैसे सरकार बनावें, कौन जाली बात कहें, कैसे लोगों का दिमाग भटकावें, पूरी भारतीय जनता पार्टी या पूरी भारतीय जनता पार्टी की सरकार, चाहे वो केंद्र की हो चाहे UttarPradesh की हो, इसी में लगी हुई है।
तो ये थे सपा के नेता राम गोविंद चौधरी जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि यहाँ 23 तारीख से विधानसभा सत्र चलेगा और निश्चित तौर पर यहाँ पर जो सपा दल के नेता हैं, नेता प्रतिपक्ष हैं Akhilesh यादव, लगातार इस पर रोजगार हो, महंगाई हो, उसको लेकर के सरकार को घेरा जाएगा। कैमरामैन रोशन के साथ राजकुमार सिंह, R9 News, लखनऊ।